हेलो सेकंड ईयर के बच्चों, संसाधन भूगोल पर फिर एक नया वीडियो मैं आपको सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। अब इसमें आज हम जो चर्चा कर रहे हैं वो कर रहे हैं संसाधन भूगोल के विषय क्षेत्र पर। पिछले वीडियो में मैंने आपको संसाधन भूगोल की प्रकृति बताई थी और अब इस वीडियो में संसाधन भूगोल में कौन से कौन से विषय क्षेत्र, जो भी विषय हैं कौन से कौन से और उनका कितना बड़ा एरिया हम कवर करते हैं उन आ, सारे चीज़ों का। तो अब शुरू करते हैं हम मानव संसाधन भूगोल का विषय क्षेत्र। अब संसाधन भूगोल के विषय क्षेत्र में संसाधन भूगोल का विकास आर्थिक भूगोल की एक प्रमुख शाखा के रूप में हुआ है। यानी पहले तो संसाधन भूगोल जो है आर्थिक भूगोल की ही एक ब्रांच है और उसका निर्माण क्यों हुआ? क्योंकि मानव के लिए जो भी उपयोग वो करता है प्राकृतिक या मानवीय तत्व, जैसे प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों का जितना भी उपयोग मनुष्य करता है उन सारे तत्वों का अध्ययन संसाधन भूगोल के अंतर्गत किया जाता है। यानी अगर किसी संसाधन की मानवीय संसाधन किसे कहोगे आप? जनसंख्या को। अब जनसंख्या का जो भौगोलिक भिन्नता होगी, क्षेत्रीय भिन्नता होगी, स्थानिक भिन्नता होगी, यानी हर एरिया में जनसंख्या की मात्रा घटती बढ़ती रहती है जीवन जीने के अनुकूल परिस्थितियों के कारण। तो जितने भी क्षेत्र हैं उसमें प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधनों का भौगोलिक, क्षेत्रीय या स्थानिक वितरण का अध्ययन हम संसाधन भूगोल के अंतर्गत करते हैं। इनमें भूतल पर विविध प्रकार के संसाधनों के वितरण, प्रतिरूप, क्षेत्रीय स्तर पर उनके मूल्यांकन, उपयोग, दुरुपयोग, दुरुपयोग अन्य आर्थिक, सामाजिक एवं पर्यावरणीय समस्याएँ तथा उनके समाधान हेतु संसाधन संरक्षण एवं प्रबंधन की विधियाँ और उनके व्यवहारिक प्रयोग आदि का अध्ययन सम्मिलित होता है। यानी हम इसमें विषय क्षेत्र में जो चीज़ें सम्मिलित कर रहे हैं उसमें देखिए, पहले तो आता है संसाधनों का वितरण, कि संसाधन विश्व में कहाँ कहाँ पर उपलब्ध है। फिर उनका प्रतिरूप यानी उनकी आ, मात्रा और उनकी उपयोगिता, महत्वता, सारी चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण होती है। फिर क्षेत्रीय स्तर पर जब उनका मूल्यांकन किया जाता है तो वो देखा जाता है कि कितना हम उपयोग में ले रहे हैं और कितना हम उसमें व्यर्थ कर रहे हैं, यानी दुरुपयोग हो रहा है। जैसे कि हम कह सकते हैं कि किसी क्षेत्र में वन क्षेत्र जो थे उनके सारे वनों को काट दिया गया, पूरे वृक्ष वृक्षों को ख़त्म करके उस पहाड़ी को बंजर कर दिया गया या जूमिंग कृषि कर ली गई, तो वो क्या हुआ आपका, आपके संसाधन के वितरण का प्रारूप हुआ और आपने उसको किस तरह से उपयोग हुआ ये बात। तो जितने भी संसाधनों का उपयोग होता है उसके दुष्प्रभाव प्रकृति पर पड़ते हैं। तो सामाजिक एवं पर्यावरणीय समस्याएँ और उनके समाधान हेतु संसाधन संरक्षण और प्रबंधन की विधियों और उनके व्यावहारिक प्रयोग आदि का अध्ययन संसाधन भूगोल के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। अब संसाधन भूगोल का जो विषय क्षेत्र होता है वो गत्यात्मक तथा व्यापक होता है। ये दो जो शब्द हैं, गत्यात्मक मतलब परिवर्तित होने वाला और व्यापक मतलब बड़े बड़े रूप में हम उसको स्वीकार करते हैं। उसकी जो उपयोगिता है वो किसी क्षेत्र या किसी देश के ऊपर निर्भर नहीं होती, पूरे विश्व में उसकी उपयोगिता दिखाई देती है। जैसे कि पेट्रोल, पेट्रोल एक महत्वपूर्ण संसाधन है जो पूरे विश्व के देशों के लिए महत्वपूर्ण है और प्रत्येक देश अधिक से अधिक पेट्रोल की स्रोतों को खोजने की कोशिश करता है। हमारे यहाँ भी आपको पता है, भारत में भी राजस्थान के जैसलमेर ज़िले में गैस और जैसलमेर और बाड़मेर के आसपास आपके गैस और पेट्रोल के भंडार मिले। तब से उन क्षेत्रों का, जब से वहाँ पर इस तरह की खोज हुई और उन खोजों के लिए वहाँ पर कुछ इस तरह के रिफाइनरीज लगाई गई कि नीचे से जो तेल निकलेगा उसको साफ़ करने के लिए, तो वो रिफाइनरी लगने की बात जब हुई तभी से वहाँ के क्षेत्र का विकास बहुत तीव्रता से शुरू हो गया। और अब वर्तमान समय में यदि हम जाके इन दोनों ही क्षेत्रों को देखते हैं तो पिछले दस बीस सालों में जिन्होंने देखा है उसमें और आज में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आपको वहाँ दिखाई देता है। तो संसाधन जो होते हैं वो गत्यात्मक होते हैं। किसी समय वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और किसी समय वो आपके लिए बिल्कुल उपयोगी नहीं रहते हैं। तो गत्यात्मक मतलब उनकी परिवर्तनशीलता संसाधनों में हमेशा चलती रहती है। अब इसको एक एग्जाम्पल फिर से मैं आपको देना चाहूँगी कि जैसे कोयला कोयला एक बहुत महत्वपूर्ण संसाधन है, लेकिन जब से पेट्रोल, जल विद्युत इनका उपयोग ऊर्जा स्रोतों के लिए होने लगा तो कोयले का महत्व धीरे धीरे कम हो गया। जो आज सत्तरवीं सॉरी, सत्तर के दशक में, साठ के दशक में जो कोयला बहुत महत्वपूर्ण था, वो आज बीस सन, बीस के दशक में, बीस इक्कीस के दशक में इतना महत्वपूर्ण नहीं है। इस समय कोयले के सब्सटीट्यूट अलग से बहुत सारे निकाल लिए गए हैं और कोयले का महत्व जो है वो औद्योगिक दृष्टि से घट गया है। तो आपको संसाधन क्या होते हैं? एक तो गत्यात्मक होते हैं, यानी उनकी उपयोगिता परिवर्तित होती रहती है। दूसरा व्यापक होते हैं, यानी उनको बहुत छोटे स्तर पे हम नहीं आंक सकते, चाहे हम क्षेत्रीय बात करें, चाहे हम राज्यीय बात करें, चाहे हम राष्ट्रीय बात करें, चाहे हम अंतर्राष्ट्रीय बात करें, तो इनका जो उपयोग है उसके आधार पर ये व्यापक शब्दों के रूप, व्यापक रूप में आपके सामने रखे जाते हैं। तो अब इसके विषय वस्तु को हम कुछ और चीज़ों से समझ सकते हैं, कुछ वर्गों में विभक्त किया गया है। तो इसमें सबसे पहला जो है वो है संसाधनों की प्रकृति तथा वर्गीकरण। सबसे पहले तो जो भी संसाधन उपलब्ध है उसकी विशेषता क्या है, फिर संसाधन के विभिन्न आधारों पर वर्गीकरण करते हैं, जैसे संसाधन प्राकृतिक है या मानव ने निर्मित किया है, ठीक है, या मानवीय संसाधन और प्राकृतिक संसाधन, इन दोनों को वर्गीकरण में सम्मिलित किया गया है, क्योंकि मानवीय संसाधन भी बहुत महत्वपूर्ण है और मानवीय संसाधनों का भी वर्गीकरण क्षेत्रीय आधार पर होता है। उसी प्रकार से प्राकृतिक संसाधनों का वर्गीकरण भी क्षेत्र में उपलब्धता के आधार पर होता है। तो संसाधनों की प्रकृति की उनकी विशेषता क्या है और फिर वो कहाँ कहाँ, मतलब वो उनकी प्रकृति संसाधन कितनी तरह से बांटे जा सकते हैं, यानी प्राकृतिक है, मानवीय है, ठीक है। तो आ, संसाधनों का वर्गीकरण। उसके बाद प्राकृतिक संसाधन का स्वरूप एवं क्षेत्रीय वितरण प्रतिरूप, यानी भूमि, मिट्टी, खनिज पदार्थ, वन, घास, जल, शक्ति आदि पद संसाधनों की विशेषता, क्षेत्रीय वितरण, आकलन, उत्पादन, उपभोग आदि का अध्ययन आपके प्राकृतिक संसाधन के स्वरूप और क्षेत्रीय वितरण प्रतिरूप में होता है। अब इसमें जैसे भूमि का एग्जाम्पल लें तो भूमि उत्तरी गोलार्ध में ज़्यादा है और दक्षिणी गोलार्ध में कम है। तो उत्तरी गोलार्ध में ही मनुष्य के जीवन जीने लायक परिस्थितियाँ ज़्यादा बनती है, क्योंकि मनुष्य को रहने के लिए क्या चाहिए? ज़मीन चाहिए जिस पर वो अपना घर बना सके। तो ज़मीन से जुड़ाव, जो कहते हैं ना ज़मीन तो ज़मीन बहुत ज़रूरी है और भूमि का स्वरूप जो है, अब आपकी ज़मीन कैसी कैसी होती है? यानी पहाड़ी स्थल पर मकान बनाने की अलग तरह की कठिनाइयाँ हैं। मैदानी स्थल पर आपके मकानों का स्वरूप सब अलग होगा, यानी भूमि का ढाल, धरातल कैसा है, वो सब उनकी विशेषताएँ होती है और इन विशेषताओं का अध्ययन हम संसाधन भूगोल में संसाधन के स्वरूप में करते हैं। मिट्टी उपजाऊ है या अनुपजाऊ है या बंजर हो गई है, उसको वापस से कैसे आप उपजाऊ बनाएँगे, इन सब चीज़ों का। उसी तरह से वन, घास, कितना जल उपलब्ध है, कितने शक्ति संसाधन है, कितना जल विद्युत उत्पादित किया जा रहा है, ये सारे संसाधनों की विशेषता क्षेत्रीय वितरण के आधार पर आपके प्राकृतिक संसाधन का स्वरूप और वितरण में पढ़ी जाएगी। तीसरा है आपका मानवीय संसाधन का स्वरूप एवं क्षेत्र, क्षेत्रीय वितरण प्रतिरूप। इनमें सबसे पहले मैंने कहा था ना, जनसंख्या सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है, क्योंकि मानव ही तो है जो प्रत्येक वस्तु को अपने उपयोग में लेकर संसाधन का नाम निर्माण करता है। तो सबसे पहले मानव जनसंख्या कहाँ, किस क्षेत्र में कितनी है, फिर वो जनसंख्या आपके आर्थिक स्तर में वृद्धि करने वाली है, सक्षम और सुदृढ़ जनसंख्या है, या बुजुर्गों और बच्चों की जनसंख्या ज़्यादा है, ये क्वालिटी बताती हैं। फिर जनांकिकीय संरचना कैसी है, जन्म दर कैसा है, मृत्यु दर कैसा है, स्त्री और पुरुषों की संख्या में कितना अनुपात है, इन सब का अध्ययन किया जाता है। फिर सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक संगठन समस्या के कैसे हैं, यानी सामाजिक स्तर पर किस तरह की स्थितियाँ हैं कि जनसंख्या वहाँ ज़्यादा हो, आर्थिक संसाधनों की कितनी उपलब्धता है कि जनसंख्या उन आर्थिक संसाधनों की वजह से वहाँ पर ज़्यादा हो, या राजनीतिक तौर पे यदि स्थिरता है तो वहाँ पर राजनीतिक जो नियम है वो अगर जनसंख्या के अनुकूल है तो जनसंख्या आराम से उन स्थानों पर रह सकती है। तो यहाँ जनसंख्या संसाधन को प्रौद्योगिकी, राजनीतिक संगठन, आर्थिक, सामाजिक, जनांकिकीय और वितरण के आधार पर पढ़ा जाता है और इस अध्ययन को संसाधन भूगोल के विषय क्षेत्र में सम्मिलित किया जाता है। फिर आपका आता है संसाधन प्रदेश। संसाधन प्रदेश मतलब प्राकृतिक तथा मानवीय संसाधनों की उपस्थिति यानी वितरण तथा विकास स्तर के अनुसार संसाधन प्रदेशों का निर्धारण और उनका अध्ययन किया जाता है। यानी किसी भी क्षेत्र में कितनी मात्रा में या कितनी दूरी पर, कितने स्थान पर एक संसाधन की प्राप्ति है, उस आधार पर या किसी संसाधन के विकास का रेशो क्या है, उसके आधार पर संसाधन प्रदेश का निर्माण कर दिया जाता है। यानी संसाधन प्रदेश यानी एक ही संसाधन के कई क्षेत्र मिलकर संसाधन प्रदेश का रूप ले लेते हैं और इसका निर्धारण और अध्ययन संसाधन भूगोल के अंतर्गत किया जाता है। और आखिरी पांचवा जो इसका तत्व है वो है संसाधनों के दुरुपयोग जन्य समस्याएँ। यानी हम संसाधन का उपयोग यदि गलत तरीके से कर रहे हैं तो उनसे क्या-क्या तो समस्याएँ उत्पन्न होगी, फिर उन समस्याओं को सॉल्व करने के लिए और खनिजों को बचाने के लिए खनिजों का संरक्षण और प्रबंधन करना पड़ेगा। यानी पहले तो मनुष्यों को ये ज्ञान होना आवश्यक है कि किसी भी संसाधन का अधिकाधिक उपयोग हमें लेना चाहिए, यानी उसकी आखिरी कण तक का पदार्थ हमारे उपयोग में आ जाना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि हमने आधा संसाधन यूज़ किया और आधे को हमने वहाँ ही व्यर्थ होने के लिए छोड़ दिया। तो संसाधन का जो उपयोग है वो इस तरह से होना चाहिए कि संसाधन का आखिरी कण भी मानव के उपयोग में आ जाए। फिर दुरुपयोग से जो समस्याएँ उत्पन्न होती है, सामाजिक आधार पर, आर्थिक आधार पर और पर्यावरणीय आधार पर तो इन समस्याओं का विवेचन भी संसाधन भूगोल के अंतर्गत किया जाता है और संसाधन संरक्षण और प्रबंधन के प्रभावी उपायों को को संसाधन भूगोल के अध्ययन में सम्मिलित किया जाता है। अब ये यहाँ पर समाप्त होती है आपकी संसाधन भूगोल का विषय क्षेत्र। मैं बच्चों एक एक टॉपिक आपको एक एक वीडियो में कोशिश कर रही हूँ कि ख़त्म कर दूँ। किसी किसी में मेरे दो तीन वीडियो भी बनने जाते हैं क्योंकि स्लाइड्स की संख्या ज़्यादा हो जाती है तो फिर मुझे उसको दो या तीन टुकड़ों में बांटना पड़ता है या समय सीमा ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए आप लोग वन बाय वन और इस, इनके नोट्स जो हैं मैं आपको व्हाट्सएप पे दे रही हूँ तो आप लोग नोट्स भी देख सकते हैं और वीडियो तो आपके लिए उपलब्ध है ही, आप इसको देख लीजिए। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे मानव भूगोल के विकास की और सॉरी संसाधन भूगोल के विकास की और संसाधन भूगोल का विकास कौन किस प्रकार से हुआ, किस किस शताब्दी में हुआ, इन सब के बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।